एकतकपूर के फेमस शो बड़े अच्छे लगते हैं टू को लेकर बहुत बड़ी और हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है कहां जा रहा है कि शो के लीड स्टार्स यानि की नकुल महता और देशा परमार ने इस शो को अलविदा कहने का मन बना लिया है और जल्द ही शो से अब राम और प्रिया एक्जिट लेने वाले हैं ये खबर अब हर जगर तेजी से वाइरल हो रही है जिससे फैन्स भी काफी निराश हैं और एक्जिट के पीछी की वज़ग को जानना चाह रहे हैं दरसल खबरों में दिशा और नकुल की एक्जिट के कारण को शो में आने वाले जनलेशन लिप से जोड़ा जा रहा है जी हाँ टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक बड़े अच्छे लगते हैं टू में मेकर्स ने लगभग 20 साल का लंबा लीप प्लैन किया है इसी लीप के आने से दिशा और नकुल ने शो से बाहर निकलने का फैसला लिया है हाला कि दोनों ने अभी तक अपनी exit को लेकर कोई confirmation नहीं दी बता दे कि ऐसी खबरे हैं कि नए track में मेकर्स शो की कहानी को राम और ट्रिया की बेटी पी हू पर फोकस करेंगे और इसी के साथ कहानी आगे बढ़ेगी खबरे हैं कि मेकर्स इस समय आक्टर की तलाश में चुट चुके हैं जो इस पार्ट को आगे निभाएगी रिपोर्ट्स में ये भी बताया जा रहा है कि मेकर्स पीवू के के लिए कई आक्टरिस से बात भी कर रही है बता दे कि बड़े अच्छे लगते हैं टू में दिशा परमार और नकुल महता की जोड़ी को छोटे परदे पर देखना ओर्डिन्स के लिए एक बड़ा सर्प्राइस था शोग में दोनों की केमिस्ट्री हर गुजरते दिन के साथ ओर्डिन्स का दिल जीतने में कामियाब रही है दिशा परमार और नकुल महता के शोग से अलग होने की खबरों ने दोनों ही स्टार्स के फांस को निराश कर दिया है हाला कि अब देखना तो यह है कि नकुल और दिशा अपनी एक्जिट को कब तक कन्फर्म करेंगे और क्या कुछ कहेंगे शोग से निकलने की इन खबरों पार वही शोग की नई कहानी में मेकर्स किस नई चहरे को कास्ट करेंगे